हेलो एवरिवान वल्कम तो आज चैनल पनीशिया फ़कॉंपिटेटिव एग्जामिनीशन सनाम शुवेता सो अभी हम पढ़ने वाले हैं करेंट अफैर्स जो आपके टीसी एग्जामिनीशन के लिए बहुत ज्यादा यूस्फुल रहेंगे और साथी साथ जो भी टीसी एस क आपने नहीं पढ़ा है पढ़ना चाहते हो तो करेंट एफैर की प्लेलिस से आप चकाउट कर लीजिए सो जलो स्टार्ट करते आज का सेशन देखते हैं आज का पहला क्वेशन कौन सा है So who has been appointed as the director of the Zoological Survey of India So कौन है Zoological Survey of India का newly appointed director क्यों कौन है तो answer आपका हो जाएगा option number B द्रीती बेनर जी Okay सो इनके बारे में क्यों पढ़ रहे हम क्योंकि ये Zoological Survey of India की पहली woman director है इसलिए ये question हमारा क्या हो जाता है important हो जाता है ठीक है So अगर हम Zoological Survey of India की बात करते हैं तो 1st of July 1916 में इसकी establishment हुआ था Headquarters कहा है खोल कटा में है ठीक है याद रखनी है First woman director of Zoological Survey of India Next question देखना भी So which state has launched the coronavirus death information portal So कौन सी state ने जो है coronavirus death information portal जो है launch किया है तो answer आपका हो जाएगा Option number A Kerala will be your right answer So यहाँ पर केला में है So क्यूं यहाँ पर इस portal को launch किया गया है तो यह maintain करना चाते है एक proper record की इस infection यानि कोरोना की वाज़े से कितने लोगों का यहाँ पर death हो गया है यह maintain रखने चाते है information So यहाँ पर केला की बात करते है तो Chief Minister कौन है केला का बताओ जल्दी से पिनाराई विजयन है अगर यहाँ पर Governor की बात करते है तो आरिफ मोहमत कान है And अगर लोगसबा And राज़े सबा सीज ऑफ केला की बात करते है केला में लोग सबा में 20 राज़े सबा में 9 सीज ठीक है याद रख लो Next question देखते है So Abraham Raisi was sworn in as the new president of which country So कौन से country के president बन चुके है Abraham So answer आपका हो जाएगा Iran So Iran के new president है Abraham So यहाँ पर August 5th को इनको पॉइंट किया गया है या ओके अगर यहाँ पर capital की बात करते है तो तहरान है capital currency की बात करेंगे तो real is the currency And यहाँ पर सबसे important चीज examination में आ सकती है कि what is the old name of Iran क्या हो जाता है Persia So Persia is the old name of Iran याद रखनी है Next question देखते है अभी President भी याद रखना जो भी new president होते है न उनका question आ जाता है examination में Next देखते है So again the most important question The Rajiv Gandhi Khail Ratna Award will be renamed by which name So Rajiv Gandhi Khail Ratna Award जो है उसको नया नाम दिया गया है So वो क्या है नाम क्या है बताओ So यहाँ पर answer option number C हो गया है Major Diyan Chand Khail Ratna Award है किसके द्वारा चींज किया गया है PM हमारे Modi के द्वारा जो है इसको चींज किया गया है So Major Diyan Chand Khail Ratna Award चींज किया गया है इनके नाम के उपर द्यांचन कौन है तो बात करेंगे तो यहाँ पर यह हमारे इंडिया के होकी प्लेयर हुआ गड़ते थे इनका जो डैथ हुआ था ना वो 3rd of December 1979 में हुआ था याद रखनी है और इनके रहते वक्त ना हमको इंडिया को तीन बार गोल्ड मेडल मिल चुकी है 1928 में, 1932 में, 1936 में, उलम्पिक्स में याद रखनो काफी ज्यादा important days है क्योंकि इनके नाम पे चींज किया गया है 1928, 32, 36 याद रखनो ओके, next question देखते है वो author the book title बेगम और रानी so, किसने जो है इस book को लिखा है तो answer आपका हो जाएगा रुद्रांक्षू मुखडजी के द्वारा लिखा गया है so, यहाँ पे कौन से बेगम और कौन सी रानी के बारे में इस book को लिखा गया है तो, यहाँ पे देखना बेगम हजरत और रानी कौन थी? जानसी की जानसी की रानी रानी लक्षमी बाई ओके so, यह दोनों के ऊपर जो है इस book को लिखा गया है कि उनके life में कितने struggles होते थे और इनके जो 1857 के rebellion के बारे में most probably यहाँ पे लिखा गया है ओके so, next question देखते हैं याद रख लो, यह book important हो जाता है क्योंकि तोड़ा history से connected है ठीक है ना? so, next question देखना who authored the book title the biography of a failed venture decoding success secret from the black box of a dead startup so, answer क्या हो जाएगा इस book को किस ने लिखा है? तो प्रशान देशाई ने लिखा है याद रख लीचे next question देखते है so, लबांशु शर्मा who won the बारत केशरी व्रेजलिंग दंगाल 2021 belongs to विट्स्टी so, कौन से स्टेट से बिलॉंग करते हैं ये? लबांशु शर्मा so, answer आपका हो जाएगा उत्राकन so, यहाँ पे बारत केशरी व्रेजलिंग दंगाल 2021 कहा पे हुआ तो टैमिलाडो में हुआ था ओके और यहाँ पे उत्राकन से बिलॉंग करते हैं ये सबसे पहले उत्राकन के चीफ मिनिस्टर गावनर लोकसबा और राजसबा सीज देखेंगे तो वू इस दे चीफ मिनिस्टर? पुशकर सिंग दामी अगर गावनर की बात करते हैं तो बेबी रानी माउर्या है और लोकसबा में है फाई सीज राजसबा में है त्री सीज ओके और नेक्स यहाँ पे टैमिलाडू की बात करते हैं चीफ मिनिस्टर कौन है? एमके स्टालन है औके और नेक्स गावनर की बात करते हैं तो बनवारी राद पुरोहित is the right now गावनर लोगसभा और राजसभा आफ टमिल नाडू बात कर रहे तो हो टमिल नाडू के लोगसभा में 39 सीच और राजसभा में कितने सीच है 18 है याद रखने है next question देखते है तो किसको पॉइंट किया गया है तो answer option number A John Abraham है इतनी सी बात याद रख लो इसके आगे कुछ important नहीं होगा आपके लिए नेक्स देखना यहाँ पर on which day did the textile ministry organize the 7th national handloom day तो कब जो है organize किया गया है बताओ तो यहाँ पर answer आपका क्या हो जाएगा option number A 7th of August हो जाएगा so inaugurate so सबसे पहले यहाँ पर सुना 2015 में इसको शुरू किया गया है August of 17 से observe करना okay handloom day याद रखनी important है launch किया गया है किसके द्वारा 2015 में हमारे नरिंद्र मूदी के द्वारा जो है इसको launch किया गया है so august 7th को handloom day के साथ यहाँ पर हमको और एक day आ गया है उस day कौनसी है जावलिन त्रो डे इस दिन observe किया जा रहा है हमारे गंटरी में 2021 से क्योंकि यह august 7th को यहाँ पर हमारे गंटरी को gold medal मिल चुका है जावलिन त्रो में इसलिए याद रखनी है यह भी important हो जाता है यह भी important question है again the most important question which of the following is India's first earthquake early warning app for notifying people about earthquake alerts so question समझ में आ गया है ना इंडिया के पहली earthquake notify करने वाला app यानि जब कुछ भी एरिया में आप रहते हो उत्राकंड यहाँ पे आंचर आपका हो जाएगा उत्राकंड so उत्राकंड में कभी भी कही जगा पे earthquake आने वाली है तो अगर आपके mobile में यह app है तो उससे क्या होगा आपको notify हो जाएगा कि इस एरिया में earthquake आने वाली है तो आप alert हो सकते हो ना so इसलिए ओके हमारे इंडिया के पहली ऐसी आप है याद रख लीजे उत्राकंड बुकांप बुकांप alert ओके so यहाँ पर डेवलप पी किसके द्वारा किया गया है तो IIT रूकी के द्वारा इसको डेवलप किया गया है न असोशियेशन विध डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉर्टी के असोशियेशन यानि उनके साथ मिलके बनाया गया है ओके सो ऑगस्ट फूर्ट को इसको लॉंच किया गया है एंड चीफ मिनिस्टर को ने पुशकरदामी के द्वारा लॉंच किया गया है ठीक है न याद रख लो इंपोर्टन प्वेशन है बुता रही है नेक्स देखना सो वेन इस हिरोशिमाड डे अब्जर्व एवरी यर सो कब अब्जर्व किया जाता है हिरोशिमाड डे हमारे पुरा वर्ड में सो आंसर आपका हो जाएगा ओगस्ट विल बी और राइट आंसर क्यों यहाँ पे हम 1945 को कमामरेट यानि उस दिन को याद रखते हुए इस दिन को अब्जर्व करते है 1945 के ओगस्ट को याद करते हुए हम इस दे को अब्जर्व करते है सो इस दिन को क्या इस दिन में क्या हुआ था सो 1945 में यूएस ने जपान के हिरोशिमा एक जगा की नामे वहाँ पे जो है इन्हों ने एक अटॉमिक बॉम जो है डाला था ओके और उसके बाद ऑगस 9 पे ऑगस 9 पे अगे नागसाकी बोलगे गेरिया जपान में ही वहाँ पे का गेन डाला गया था ओके सो बहुत ज्यादा डिजास्टर हुई थी उसी को अब्जर्व करते हुए इस दे को हम अब्जर्व करते हैं ठीक है ना सो चलो नेक्स क्वेशन देखते हैं तो यहाँ पी अंसर आपका क्या हो जाएगा ऑप्शन नमबर ए मनानबट अंसर हो जाएगा मनानबट यह कौन है तो यह एक रिटार्ड नॉन कमिशन नर्ड ओफिसर है इंडिया नावी के इन्होंने जो है पाटिस्पेट कारिगल वाल में भी किया था और आपरेशन पार क्रम में भी किया था ओके इनके द्वारा इस बुक को लिखा गया है याद रख लो यह भी इंपोर्टेंट हो जाता एक्जामिनीशन में डायरेक्ली क्वेशन आ सकती है ठीक है ना ओके सचलो इतना ही रखते आज का क्लास होग आपको अच्छी लगी होगी क्वेशन सारे क अच्छे हैं बहुत अच्छे क्वेशन से याद रख लो ठीक है ना सो तांक यू आल फू वाचिंग इस सेशन सेशन अच्छी लगी है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना और कल इसी टाइम पर हम इसी क्लास को खल करेंगे बाबाई अव्रिवन